नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, हम लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, जिसके क्रम में आज हम पढ़ेंगे बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत व्यक्तिगत विभिन्नता का टॉपिक। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबा लें, ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का व्यक्तिगत विभिन्नता का टॉपिक। दोस्तों, सबसे पहले इसकी परिभाषा समझ लेते हैं। इसकी परिभाषा क्या है? एक व्यक्ति किसी भी प्रकार या आधार पर दूसरे व्यक्ति से अलग होना व्यक्तिगत विभिन्नता कहलाता है। यह शारीरिक व मानसिक किसी भी आधार पर हो सकता है। ठीक है दोस्तों, क्या मतलब है इसका? कोई भी दो व्यक्ति पूरे संसार में कोई भी दो व्यक्ति एक समान नहीं हो सकते, चाहे वो शारीरिक रूप से ना हो या मानसिक रूप से ना हो, किसी न किसी प्रकार से वो एक दूसरे से भिन्न जरूर होते हैं। मान लीजिए अगर किसी की शक्ल मिले तो हो सकता है उसकी बुद्धि ना मैच करे, या उसका जो आईक्यू लेवल है वो ना मैच करे, या हो सकता है किसी का आईक्यू लेवल मैच कर जाए तो उसकी फेस ना मैच करे। मतलब कुछ ना कुछ डिफरेंट ज़रूर होता है एक दूसरे में। ठीक है, कोई भी दो व्यक्ति एक समान नहीं हो सकते। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्या लिखा है। इस पर सर्वप्रथम प्रयास गाल्टन ने किया। किसने किया? गाल्टन। याद रखिएगा, अगर प्रश्न आ जाए कि व्यक्तिगत विभिन्नता पर सर्वप्रथम शोध किसने किया या इसके बारे में सर्वप्रथम अध्ययन करने का प्रयास किसने किया, तो उसका सही उत्तर क्या होगा? गाल्टन। ठीक है, चले आगे देखते हैं, कुछ परिभाषाएं उनको देख लेते हैं और इन परिभाषाओं को हमने ट्रिक के माध्यम से याद कराने की कोशिश की है। दोस्तों, इसको जरा ध्यान से देखिए। जेम्स ड्राइवर की परिभाषा क्या है? व्यक्तिगत विभिन्नता के अंतर्गत कोई व्यक्ति अपने समूह के शारीरिक तथा मानसिक गुणों के औसत से जितनी विभिन्नता रखता है उसे व्यक्तिगत विभिन्नता कहते हैं। मतलब शारीरिक और मानसिक गुणों की तरह जो विभिन्नता रखते हैं उसे व्यक्तिगत विभिन्नता कहते हैं। इसकी क्या ट्रिक मैंने क्या बनाई वो देख लीजिए। ट्रिक क्या है? ड्राइवर समूह के औसत व्यक्तियों को ले जाता है। देखिए इसमें देखिए, ड्राइवर से जेम्स ड्राइवर हो गया, ठीक है, और समूह के व्यक्तियों, देखिए समूह के व्यक्तियों को, औसत व्यक्तियों को, देखिए औसत इसमें भी मिल रहा है, औसत व्यक्तियों को ले जाता है, ड्राइवर समूह के औसत व्यक्तियों को ले जाता है। ठीक है, ये इसकी ट्रिक हो गई। अब इससे आपको याद हो जाएगा कि जेम्स ड्राइवर की परिभाषा क्या थी। आगे देखिए, कार्टर बी गुड ने क्या परिभाषा दी है? व्यक्तियों में किसी एक विशेषता या अनेक विशेषताओं को लेकर पाए जाने वाली विभिन्नता को व्यक्तिगत विभिन्नता कहते हैं। ठीक है, अब इसकी क्या ट्रिक है? अच्छी विशेषताओं को गुड कहते हैं। ठीक है, अच्छी विशेषताओं को गुड कहते हैं। ये रहा गुड और ये आपकी विशेषताएं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्रो एंड क्रो की क्या परिभाषा है? शारीरिक क्रियाओं में सफल होने की योग्यताओं में एक समूह के व्यक्तियों में बहुत विभिन्नता होती है। देखिए, क्रो एंड क्रो योग्य व्यक्तियों के समूह में रहता है, ये इसकी ट्रिक है। देखिए, क्रो एंड क्रो ये हो गया और योग्य ये हो गया, समूह के व्यक्ति ये, ठीक है। क्रो एंड क्रो योग्य व्यक्तियों के समूह में रहता है, ये क्रो एंड क्रो की परिभाषा है, ट्रिक के माध्यम से याद कर लीजिए। अगला देखिए, व्यक्तिगत विभिन्नता के प्रकार क्या हैं? व्यक्तिगत विभिन्नता के दो प्रकार मुख्य रूप से होते हैं, आंतरिक विभिन्नता और बाह्य विभिन्नता। आंतरिक विभिन्नता क्या होता है? जैसे आपका हो गया मानसिक विभिन्नता हो गई, संवेग हो गया, और ऐसी, और जो बाह्य विभिन्नताएं होती हैं जो बाहर से दिखती हैं वो होती हैं बाह्य विभिन्नताएं, जैसे शारीरिक, ठीक है, ये होते हैं बाह्य विभिन्नताएं। तो इनको जरा उदाहरण के कौन-कौन से होते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता के? मानसिक, शारीरिक, व्यक्तित्व, चरित्र, विधियां, संवेग, विचार, सीखने में विभिन्नता या अन्य विभिन्नताएं। ठीक है, इतनी विभिन्नताएं होती हैं मुख्य रूप से आंतरिक और बाह्य विभिन्नता। व्यक्तिगत विभिन्नता के कारण क्या है, क्या है? देखिए, जो मुख्य कारण है वो वंशानुक्रम। ठीक है, अगर प्रश्न में आ जाए कि मुख्य कारण कौन सा है, चार ऑप्शन दे दे तो आपको वंशानुक्रम को टिक करना है। वंशानुक्रम, वातावरण, समाज, विद्यालय, धार्मिक, आयु, समाज, सॉरी समाज दो दो बार हो गया, लिंग भेद, सामाजिक और आर्थिक स्तर, ये जितने भी हैं ये सब व्यक्तिगत विभिन्नता को प्रभावित करते हैं। ठीक है, इनके मुख्य रूप से कारण हैं व्यक्तिगत विभिन्नता के। व्यक्तिगत विभिन्नता को जानने की क्या विधियां हैं? बुद्धि परीक्षण, उपलब्धि परीक्षण, संवेग परीक्षण, अभिक्षमता परीक्षण, अभिरुचि परीक्षण, व्यक्तित्व परीक्षण। इन सबको याद कर लीजिए। इसमें से प्रश्न कैसे बनेगा वो मैं बता देता हूँ। पूछेगा व्यक्तिगत विभिन्नता को जानने की विधियाँ कौन सी है, इनमें से कोई भी एक उठा के आपको दे देगा और तीन अलग ऑप्शन दे देगा और बोलेगा इसमें से कौन सी विधि है। तो आपको क्या करना है, जो ऑप्शन इन छह में दिख रहा है अगर इनमें से कोई आ जाए तो उसको आपको टिक कर देना है। ठीक है, इनको रट लीजिए। आगे देखिए, व्यक्तित्व परीक्षण में तीन तरह के व्यक्तित्व होते हैं, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। ठीक है, और इनका वर्गीकरण किसने किया है? ये व्यक्तित्व के प्रकार हैं, इनका वर्गीकरण किया है युंग ने। ठीक है, युंग ने इसका वर्गीकरण किया है। ठीक है दोस्तों, तो ये है व्यक्तिगत विभिन्नता जानने की विधियां, ठीक है। और दो मुख्य फैक्ट हैं, उनको थोड़ा देख लीजिए। शारीरिक विभिन्नता और बुद्धि में भिन्नता भौतिक विभिन्नता का उदाहरण है, याद रखिएगा। अगर इनकी बारे में बात हो जाए, शारीरिक विभिन्नता और बुद्धि में भिन्नता भौतिक विभिन्नता का कारण है, याद रखिएगा। रुचि अभिव्यक्ति व मूल्यों से संबंधित भिन्नता जो होती है वो मनोवैज्ञानिक विभिन्नता का उदाहरण है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखिए, आज का जो विशेष प्रश्न है, हर वीडियो के अंत में मैं विशेष प्रश्न पूछूंगा दोस्तों, आप याद रखिएगा। और वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिए ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि इसका प्रश्न है, व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया। दोस्तों इस विशेष प्रश्न का उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे दीजिए। और दोस्तों अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो इस प्रश्न का उत्तर आप बहुत ही आसानी से दे सकेंगे, ठीक है। और दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में ढेर सारे वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं जो शिक्षक भर्ती में स्कोर करने के लिए आपको मदद करेंगे, ठीक है दोस्तों, उन वीडियो को भी जरूर देखें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।